स्वागत है आपका हमारे YouTube channel way of learning में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं।
जैविक खादों और रासायनिक खादों में अंतर। नंबर एक, जैविक खादों में सभी आवश्यक तत्व मौजूद होते हैं, जबकि रासायनिक खादों में एक या दो तत्व ही मौजूद होते हैं। नंबर दो, जैविक खादों का प्रयोग करने से भूमि की जलधारण क्षमता बढ़ती है, जबकि रासायनिक खाद जलधारण क्षमता कम करते हैं। नंबर तीन, जैविक खाद खेत की भौतिक एवं रासायनिक दशा को सुधारते हैं, जबकि रासायनिक खादों का अधिक प्रयोग करने से भूमि की भौतिक दशा बिगड़ती है। नंबर चार, जैविक खादों के प्रयोग से लाभदायक जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि होती है, जबकि रासायनिक खादों के प्रयोग से मृदा जीवों पर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ता है। नंबर पाँच, जैविक खादों के प्रयोग से कार्बन नाइट्रोजन का अनुपात सही रहता है, जबकि रासायनिक खादों के प्रयोग से सीएन अनुपात बिगड़ता है। नंबर छह, जैविक खाद का प्रयोग अधिकतर फसल की बुवाई के पहले करते हैं, जबकि रासायनिक खाद का प्रयोग अधिकतर खड़ी फसल में ही किया जाता है। नंबर सात, जैविक खादों के प्रयोग से पौधे की संतुलित वृद्धि होती है, जबकि रासायनिक खाद के प्रयोग से पौधों की वृद्धि अधिक होती है। नंबर आठ, जैविक खाद का मृदा ताप पर इन खादों का अच्छा प्रभाव पड़ता है, जबकि रासायनिक खाद का मृदा ताप का कोई लाभ प्राप्त नहीं होता है। नंबर नौ, जैविक खादों को खेतों पर ही तैयार किया जाता है, जबकि रासायनिक खाद को कारखानों में ही तैयार किया जा सकता है। नंबर दस, जैविक खादों का खेतों में खाद का प्रभाव दो तीन वर्ष तक रहता है, जबकि रासायनिक खाद का प्रभाव तात्कालिक रहता है। नंबर ग्यारह, जैविक खादों की अधिकता से मृदा को कोई हानि नहीं होती है, जबकि रासायनिक खाद की अधिकता से पौधे जल जाते हैं। नंबर बारह, जैविक खादों का भंडारण करते समय कोई खास सावधानी नहीं बरतनी पड़ती है, जबकि रासायनिक खादों का भंडारण करते समय गोदामों में खास सावधानी बरतनी पड़ती है, अन्यथा नमी आने से उर्वरक में ढेले पड़ जाते हैं, जैसे यूरिया, डीएपी आदि। नंबर तेरह, जैविक खादों की कीमत कम होती है, जबकि रासायनिक खादों की कीमत अधिक होती है। Thank.